हरियाणा के भिवानी जिले को छोटी kashi के नाम से भी जाना जाता है। यह एक प्राचीन शहर है। मुक्केबाजों की राजधानी के चलते इसे मिनी क्यूबा के नाम से भी जाना जाता है। तो इसे युद्ध नायकों की नगरी भी कहा जाता है। उन्नीस सौ सत्तावन में भिवानी के गांव रोहनात में हुई क्रांति आज प्रेरित करती है। नमस्कार, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Khbar khidki। 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को भिवानी जिला अस्तित्व में आया। करीब चौंतीस सौ बत्तीस वर्ग किलोमीटर में फैला भिवानी जिले की सीमा हिसार, रोहतक, चरखी दादरी, महेंद्रगढ़ के साथ लगती है। भिवानी में भिवानी के अलावा सिवानी और तोशाम उपमंडल है। लोहारू व भिवानी खेड़ा तहसील है। भिवानी जिले के इतिहास की बात करें तो इसे ठाकुर नीम सिंह तंवर ने बसाया। उन्होंने अपनी पत्नी के नाम पर इस शहर को बसाया। हरियाणा में सबसे अधिक मरुस्थल का विस्तार भिवानी जिले में है। दुल्हेड़ी की पहाड़ी, तोशाम प्रमुख खाजिन इलाके हैं। खेती के नजरिए से प्रदेश में सबसे अधिक सरसों और जौ का उत्पादन होता है। हरियाणा में साल उन्नीस सौ सैंतीस में सबसे पहला सूती वस्त्र कारखाना भिवानी में ही लगाया गया था। इसके अलावा भिवानी में भेड़ों की संख्या सबसे अधिक है। लोहारू के गांव बरालू में ऊँटों का सबसे बड़ा मेला लगता है। स्वतंत्रता आंदोलन में भिवानी का योगदान अहम रहा। यहाँ के गांव रोहनाथ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों ने सैकड़ों लोगों को कुएं में दफना दिया था। उन्नीस सौ उन्नीस में पंडित नेकीराम शर्मा ने भिवानी में कांग्रेस की स्थापना की। उन्नीस सौ बीस में यहाँ पर कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ, जिसमें महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू सहित कई लोगों ने शिरकत की। जनसंख्या और क्षेत्रफल के नजरिए से भिवानी प्रदेश में तीसरे स्थान पर है। भिवानी से चार नेशनल हाईवे निकलते हैं। National highway nine, N H fifty two, N H seven zero nine और एन एच थ्री थ्री फोर। इतिहास के नजरिए से भी भिवानी का बड़ा महत्व है। भिवानी के मिथाल, मिताथल गांव में उन्नीस सौ अड़सठ से तिहत्तर और उन्नीस सौ अस्सी से छियासी के बीच हुई खुदाई में पूर्व हड़प्पा और हड़प्पा संस्कृति का सबूत मिला। भिवानी शहर के लगभग दस किलोमीटर पूर्व और नौरंगाबाद के गांव के पास दो हज़ार एक में प्रारंभिक खुदाई में करीब पच्चीस सौ वर्ष पुराने सिक्के, उपकरण, चाकर, खिलौने, मूर्तियां और बर्तन मिले थे। आईएनए अकबरी में भी इस शहर का जिक्र है। ऐसा माना जाता है कि मुगल शासन के समय भिवानी वाणिज्य का एक प्रमुख केंद्र रहा है। भिवानी शहर के नाम की बात करें तो माना जाता है नीम सिंह राजपूत ने अपनी पत्नी भनी के नाम पर इस शहर का नाम भानी रखा। बाद में भिवानी नाम बदलकर भियानी और फिर भिवानी में बदल गया। राजनीतिक रूप से भी भिवानी जिला पहचान रखता है। इस जिले ने चौधरी बंसीलाल को दिया। जी हाँ, भिवानी जिला के गांव गोलागढ़ के बंसीलाल चार बार प्रदेश के मुख्यमंत्री, एक बार केंद्रीय मंत्री, कई बार विधायक व सांसद चुने गए। भिवानी से दो अन्य नेता हुए हैं जो मुख्यमंत्री बने। ये थे बनारसी दास गुप्ता और मास्टर हुकम सिंह। शिक्षा के मामले में भी भिवानी बहुत उन्नत शहर है। यहाँ हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड का मुख्यालय है तो दस प्रौद्योगिकी संस्थान भी हैं। परिवहन के लिहाज से भी यह विकसित शहर कहा जा सकता है। भिवानी से मुख्यतः पांच तरफ सड़कें निकलती हैं, हिसार, तोशाम, लोहारू, चरखी दादरी और रोहतक।
देश की राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के लिए भी लगभग हर समय सड़क और रेल यातायात उपलब्ध रहते हैं। भिवानी का एक बड़ा रेल जंक्शन है। यहाँ से तीन दिशाओं में रेल लाइन निकलती है। एक रेलवे लाइन उत्तर की ओर जाती है, एक पंजाब चली जाती है, जहाँ किसी समय पर एक हवाई अड्डा भी बनाया गया था जो आजकल बंद है। भिवानी का सामान्य पहनावा पुरुषों में कुर्ता पजामा, धोती, पैंट शर्ट तथा सर पर खंडुवा है। स्त्रियां कमीज, दामन, सूट, सलवार तथा कुर्सी पहनती हैं। विवाह के अवसर पर सामान्यतः बड़े बुजुर्ग पारंपरिक पहनावे में आते हैं। भिवानी को मंदिरों का नगर और भारत की छोटी kashi के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ मंदिरों की अधिकता बहुत ज़्यादा है। इनमें से शहर के बीचों बीच स्थापित घंटाघर का मंदिर, नज़दीक के गांव देवसर का मंदिर बहुत प्रसिद्ध है। वहीं तो शाम में मुगीपा धार्मिक स्थल है, इसकी काफ़ी मान्यता है। स्वर्गीय कप्तान हवा सिंह की याद में बनाया गया बॉक्सिंग ट्रेनिंग सेंटर देश को अच्छे खिलाड़ी प्रदान कर रहा है। भिवानी का बहुउद्देशीय खेल परिसर भीम स्टेडियम भी प्रसिद्ध है। बॉक्सर खिलाड़ियों की अधिकता की वजह से भिवानी को छोटा क्यूबा भी कहा जाता है। हमारी खास रिपोर्ट।